भाइयों और बहनों, हमारी सरकार Citizenship Amendment Bill उस पर भी आगे बढ़ रही है। ये बिल भावनाओं से जुड़ा हुआ है, लोगों की जिंदगियों से जुड़ा हुआ है। पूरे विश्व में यदि कहीं भी मां भारती में आस्था रखने वाले किसी बेटे बेटी को प्रताड़ित किया जाएगा तो वो कहां जाएगा? क्या उसके पासपोर्ट का रंग ही देखा जाएगा? क्या रक्त का कोई रिश्ता नहीं होता है? देश का विभाजन हुआ, लोगों ने विभाजन करने वालों पर भरोसा किया। कुछ लोगों को वहां की धरती से लगाव था, अपने घरों से लगाव था, वो उन्होंने वहीं रुकने का फैसला किया, वो वहीं बसे रहे। लेकिन जिन इरादों के साथ विभाजन किया गया था, उन्हीं इरादों से उनके जहन को तोड़ने का प्रयास किया गया। ऐसी परिस्थिति में क्या मां भारती अपने बेटे बेटी को, अपने बच्चों को अपने आंचल में जगह नहीं देगी? उनकी पुकार नहीं सुनेगी? ठीक है, अतीत में गलतियां हुई होगी, विभाजन के समय की नीतियों में जो कमियां रही, मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता, लेकिन उन गलतियों का प्रायश्चित आवश्यक है। साथियों, इसी सोच के साथ बहुत मंथन के बाद, हर कसौटी पर कसने के बाद, हर पहलू पर सोचने के बाद, अथक परिश्रम के बाद दो हज़ार सोलह में Citizenship Amendment Bill लाया गया। Citizenship Amendment Bill ये कोई उपकार नहीं है, ये अतीत में जो अन्याय हुआ है उसका प्रायश्चित है।
जो मां भारती मां श्रद्धा रखते हैं उन पर यह बड़ा दायित्व है। मुझे उम्मीद है कि बिल जल्द से जल्द संसद से पास होगा और भारत मां में भारत मां में आस्था रखने वालों के सभी हितों की रक्षा करेगा। भाई और बहनों, आप आपसे बात करते हुए मैं आपको बधाई भी देना चाहता हूं। आप बधाई के पात्र हैं कि आपने उन सभी शक्तियों की साजिशों को असफल कर दिया जो समाज में दरार डालना चाहती थी। यही असम की पहचान है, यही असम की परिपाटी रही है। दुख तो तब होता है जब कुछ राजनीतिक दल असम और देश के स्वभाव को आंकने में असमर्थ रहते हैं। इन दलों को असम ने, देश ने लंबे समय तक सामान्य मानवी से जुड़ी समस्याओं को समाधान करने के लिए अवसर दिया, लेकिन उन्होंने सिर्फ वोट बैंक की चिंता की, तुष्टीकरण की चिंता की, असम के लोगों की चिंता नहीं की।